StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable. India's biggest bank heist, the Cosmos Bank case. Welcome to StudyIQ. मेरा नाम है आदेश सिंह। 11 अगस्त 2018 की शाम रोज की तरह सब नॉर्मल रूटीन सा ही लग रहा था। सभी बैंक अधिकारी अपने अपने काम में लगे हुए थे। दिन ढलने के साथ ही जैसे ही शाम के पांच बजे एक के बाद एक फोन की घंटियां और सभी पर एक ही सवाल, क्या सर्वर में खराबी है? लेकिन बात कुछ और थी। उसके कुछ समय बाद ही अचानक से महाराष्ट्र का पुणे शहर पूरे देश के लिए कौतूहल का केंद्र बन गया। पूरे देश में हड़कंप मच गया। आप सभी सोच रहे होंगे कि आखिर ऐसा क्या हुआ था। किसी को कुछ समझ नहीं आया। लेकिन दोस्तों, बैंक की मजबूत सिक्योरिटी का सर्वर हैक हो चुका था। यह देश के बैंकिंग के इतिहास में अब तक का बहुत बड़ा साइबर हमला था। यह एक ऐसा हमला था जिसने 32 देशों की एजेंसियों को झकझोर कर रख दिया। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं कॉस्मोस कोऑपरेटिव बैंक हाइस्ट की, जिसमें डकैतों ने पुणे के कॉस्मोस बैंक मुख्यालय का डेटा हैक कर चौरानवे करोड़ बयालीस लाख की साइबर सेंधमारी कर ली। हालांकि भारत के इतिहास में कई बड़ी बड़ी डकैतियां हुई हैं, लेकिन इस डकैती ने पिछले सारे रिकॉर्ड्स तोड़ दिए थे। सुराग के नाम पर पुलिस के पास उंगली के निशान तक नहीं थे। था तो बस हजारों एटीएम मशीन्स और कैमरास की रिकॉर्डिंग। ये किसका काम था? किसी को कुछ नहीं पता था। पुणे पुलिस ने सभी एंगल से तहकीकात की, लेकिन केस उलझता चला गया। पुलिस ने असली आरोपियों तक पहुंचने के लिए अपने तरकश के सारे तीर आजमाए, लेकिन कोई ठोस कामयाबी नहीं मिली और आज तक ये अपराधी फरार हैं। आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कॉस्मोस बैंक में हुई साइबर लूट के बारे में और जानेंगे भारत के इतिहास की इस सबसे बड़ी बैंक लूट को किसने अंजाम दिया, कैसे अंजाम दिया और इस केस में पुलिस अब क्या कर रही है। What happened that day? दोस्तों, 11 अगस्त की शाम को 5 बजे के आसपास कॉस्मोस बैंक के अधिकारियों को फाइनेंशियल सर्विसेज कंपनी वीजा की तरफ से एक सूचना मिली। उनके एल्गोरिदम्स ने बैंक से जुड़े डेबिट कार्ड पर अनयूजुअल एक्टिविटी को दर्ज किया था। जिस दौरान यह सब हो रहा था, उसी वक्त एक रुपे डेबिट कार्ड होल्डर एक अजीब सी समस्या लेकर बैंक से जुड़ा। उसने बैंक को बताया कि जिस एटीएम से वो पैसे विड्रॉ कर रहा था, उस एटीएम की स्क्रीन पर अकाउंट का बैलेंस बहुत ज्यादा दिख रहा था। दोस्तों, यहां ध्यान देने वाली बात यह है कि इस दिन शनिवार था और शाम का वक्त था। यह वो समय होता है जब बैंक में बाकी दिनों की तरह पूरे जोरों से काम नहीं होता। जिन लोगों ने इस चोरी की प्लानिंग की थी, वो ये बात जानते थे कि बाकी दिनों की तुलना में प्रतिक्रिया धीमी रहेगी। इसके बाद बैंक ने अपने कस्टमर डेटाबेस सर्वर की जांच की और जांच में कोई भी एविडेंस नहीं मिला, लेकिन पैसे निकल गए थे।
अगला दिन रविवार आया और चला गया। सोमवार आते ही society for world wide interbank financial telecommunications यानी स्विफ्ट ने तीन बड़े ट्रांजैक्शंस के बारे में बैंक को जानकारी दी। ये मैसेजिंग सिस्टम होता है जिसका इस्तेमाल दूसरे देश में पैसा भेजने के लिए किया जाता है। ये सिस्टम इंटरनेशनल बैंकिंग ट्रांजैक्शंस को इनेबल करता है। स्विफ्ट ने बताया कि इस सेंधमारी के जरिए हैकर्स ने तेरह करोड़ बानवे लाख रुपए उड़ा लिए हैं। ये रकम हांगकांग में हैंगसेंग नाम से एक अकाउंट में ट्रांसफर की गई थी। ये अकाउंट किसी लोकल फर्म का था। माना जा रहा है कि वो कोई शेल यानी जाली कंपनी होगी। इससे पहले बैंक अधिकारियों के सामने वीजा और रुपे डेबिट कार्ड पार्टनर से ट्रांजैक्शन लॉग्स के लिए एक कॉन्फर्मेशन रिक्वेस्ट आई थी, जिसके कंफर्म होने पर पता चला कि लगभग 80 करोड़ रुपए निकाले गए हैं, जिसके लिए कई एटीएम्स का इस्तेमाल किया गया है। ये जो कुछ हो रहा था उसे जब कॉस्मोस बैंक के लोगों ने जोड़ा तो मामले की गंभीरता का अंदाजा लगा सके। आखिरकार बैंक अधिकारियों ने 14 अगस्त की सुबह एक बजकर अट्ठावन मिनट पर पुणे के चतुर्श्रृंगी पुलिस स्टेशन में एफआईआर दर्ज की और फिर शुरू हुई इस मामले की इन्वेस्टिगेशन। आइए जानते हैं पुणे पुलिस ने इस मामले की जांच कैसे की। Where did the Pune police investigation reach? दोस्तों, पुलिस ने 14 अगस्त को इस मामले की जांच के लिए शहर के सभी टॉप कॉप्स की एक बैठक बुलाई। इसमें cyber security experts, payments organisation NPCI और कॉस्मोस बैंक के टॉप अधिकारी उपस्थित थे। बैठक के बाद एक सात सदस्यीय स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम यानी एसआईटी का गठन किया गया। इसके साथ ही पुलिस की छोटी छोटी टीम्स बनाई गई। हर टीम अलग अलग नजरिए से जांच के विभिन्न पहलुओं को देख रही थी। एक टीम ठगी की खोज में निकली तो वहीं दूसरी टीम तकनीकी पहलुओं की जांच कर रही थी कि हैकर्स बैंक के सिस्टम में कैसे आए। जांच में पुलिस ने पाया कि ठगों ने चोरी करने के लिए 5000 से अधिक क्लोन कार्ड्स का इस्तेमाल किया है। उन्होंने 32 देशों से कैश निकाला है, वो भी सिर्फ एक दिन के अंदर। इसके लिए चोरों ने इसकी स्क्रिप्ट पिछले छह महीने में ही लिखी थी। चोरों द्वारा इसके लिए कई लोगों की टीम बनाई गई थी और कई चरणों में इस बैंक चोरी को अंजाम दिया गया था। ठगों की योजना थी कि वे दो चरणों में बैंक से पैसे निकालेंगे। पुलिस सूत्रों के मुताबिक हैकर्स ने कॉस्मोस बैंक को निशाना बनाने के लिए तगड़ी तैयारी की थी। उन्होंने अटैक से छह महीने पहले सर्वर में अपना मैलवेयर इंस्टॉल कर दिया ताकि वे पैसे निकालने की तैयारियों को पुख्ता कर सकें। बता दें कि मैलवेयर एक तरह का वायरस है जो हैकर्स सिस्टम को हैक करने के लिए यूज करते हैं। अटैक के लिए वीकेंड का इंतजार किया गया ताकि पकड़े जाने की गुंजाइश न के बराबर रहे। मैलवेयर को इस हिसाब से डिजाइन किया गया था कि वो हर एक खाते से एक लाख रुपए तक निकाल सके।
हैकर्स ने ऐसा सिस्टम बनाया था जिसमें वे लोग खुद ही जाली ट्रांजैक्शंस की मंजूरी दे सकते थे। वैसे ये काम रेगुलेटरी अथॉरिटीज का होता है। ठगों ने किराए के लुटेरों को पहले ही बता दिया था कि उन्हें किस दिन और किस समय पैसे निकालने हैं। प्लानिंग इतने शातिर तरीके से की गई थी कि पुलिस को एक भी सुराग नहीं मिला। ऐसे में दूसरे देशों की कानूनी एजेंसियों की मदद से ही इस मामले के मास्टरमाइंड तक पहुंचा जा सकता है, जो ठगी की रकम से फिलहाल ऐश कर रहे होंगे। पुलिस के मुताबिक लगभग तीन हजार ट्रांजैक्शंस महाराष्ट्र, राजस्थान और मध्य प्रदेश जैसे शहरों में हुए। माना जा रहा है कि हैकर्स और उनके सहयोगियों ने वीजा और रुपे कार्ड होल्डर्स की जानकारियां चुराई थीं। पुलिस ने बताया कि हैकर्स ने चुराए गए एटीएम कार्ड का डेटा डार्कनेट से खरीदा था। उन्होंने पाया कि वीजा डेबिट कार्ड का 12,000 बार इस्तेमाल किया गया है और 78 करोड़ रुपए का ट्रांजैक्शन किया गया था। वहीं रुपे डेबिट कार्ड का दो हज़ार आठ सौ उनचास बार इस्तेमाल कर दो करोड़ पचास लाख का ट्रांजैक्शन किया गया था। इसके साथ ही स्विफ्ट सिर्फ तीन बार ही इस्तेमाल किया गया और तेरह करोड़ बानवे लाख का ट्रांजैक्शन किया गया। इसके लिए कई एटीएम्स का इस्तेमाल किया गया था और चोरों ने कुल चौरानवे करोड़ बयालीस लाख रुपए निकाल लिए थे। भारत से बाहर ट्रांजैक्शन के लिए वीजा डेबिट कार्ड का इस्तेमाल हुआ। वहीं भारत में रुपे डेबिट कार्ड और वीजा डेबिट कार्ड दोनों का इस्तेमाल कर पैसे निकाले गए थे। पुलिस की एक टीम बैंक के ट्रांजैक्शन को चेक कर रही थी। पुलिस उन सभी ट्रांजैक्शन पर नजर बनाए हुए थी जो संदिग्ध थे। जैसे अगर नासिक के किसी अकाउंट होल्डर का कार्ड जयपुर में इस्तेमाल हुआ है तो वो संदिग्ध लेन देन माना जाता है। पुलिस के अनुसार देश के अंदर सबसे ज्यादा फर्जी लेन देन कोल्हापुर, अजमेर, मुंबई, इंदौर और जयपुर में किए गए थे। इन्वेस्टिगेटर्स ने आसपास के लोगों का पता लगाने के लिए मोबाइल टावर डेटा का इस्तेमाल किया। इस जांच में 500 से अधिक टावरों से मोबाइल डेटा और कॉल और टेक्स्ट की लगभग 9 लाख एंट्रीज का उपयोग किया गया था। इसके बाद टीम ने एटीएम के कैमरों से घंटों तक सीसीटीवी वीडियो खंगाले और उन लोगों को छांटा जिनके बारे में उन्हें संदेह था कि वे पैसे कमाने वाले हैं। इससे 22 लोगों की सूची सामने आई, जिनमें से पुणे पुलिस ने 18 लोगों को गिरफ्तार किया और उनके खिलाफ तीन चार्जशीट दाखिल की गई। इनका हैकिंग में कोई रोल नहीं था। इन्होंने सिर्फ बैंक के सर्वर पर Cyber Attack होने के बाद मुंबई, अजमेर और इंदौर जैसे शहरों से पैसे निकाले थे। उनसे पूछताछ करने में एक साजिश का पता चला और साथ ही उस सरगना का पता चला जिसने कार्ड बांटे। उसका नाम था सुमैर यूसुफ शेख। इस नाम के लिए विभिन्न डेटाबेस में क्रॉस चेक करने के बाद एक जैसे नाम वाले लगभग तीन हजार लोग सामने आए थे। जांचकर्ताओं ने सुमैर शेख पर ही ध्यान केंद्रित किया।
दोस्तों, ये वही सुमेर शेख है जो चेन्नई में सिटी यूनियन बैंक पर हुए साइबर हमले में शामिल था। पुणे पुलिस को आज भी सुमेर शेख की तलाश है। वो फिलहाल यूएई में है। पुलिस ने केंद्र सरकार से गुजारिश की है कि वो सुमेर को एक्सट्रेडिशन ट्रीटी के तहत वापस लाए। सुमेर पिछले साल एक आपराधिक मामले में जेल भी गया था। पुलिस को उम्मीद है कि उसकी गुजारिश के आधार पर सुमेर के प्रत्यार्पण की मंजूरी मिल जाएगी, क्योंकि इंटरपोल ने उसकी गैर कानूनी गतिविधियों के चलते उसके खिलाफ रेड कॉर्नर नोटिस भी जारी किया है। ऐसा माना जाता है कि शेख ही एटीएम डकैती का मास्टरमाइंड था, लेकिन ये अभी तक स्पष्ट नहीं है कि क्या वो भी हैकर्स के साथ सहयोगी रहा है या नहीं। पुलिस के अनुसार शेख जैसे लोग संगठित हैं और अच्छी तरह से संचालन करते हैं। यहां तक कि हैकर द्वारा साझा किए गए डेटा को प्रमाणित करने में मदद करने के लिए तकनीकी टीमें भी हैं। फिर कार्ड तैयार किए जाते हैं और विशिष्ट निर्देशों के साथ मनी म्यूल्स को सौंप दिए जाते हैं। पुणे पुलिस को इस जुर्म के तार अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, मिस्र, हांगकांग और स्विट्जरलैंड जैसे देशों से जुड़े मिले हैं। पुणे साइबर पुलिस के एक सीनियर इंस्पेक्टर ने बताया, जब हमें पता चला कि इस जालसाजी के तार भारत के अलावा 31 और देशों से जुड़े हैं, तो हमने विदेश मंत्रालय के पास अपना प्रपोजल भेजा। हम ठगी की रकम वसूलने और मास्टरमाइंड को पकड़ने के लिए उन देशों से लेटर्स रोगेटरी और म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस ट्रीटी के जरिए मदद की गुजारिश करेंगे। पुलिस सूत्रों का कहना है कि अमेरिका से मिलने वाली मदद काफी अहम होगी, क्योंकि वो खुद कॉस्मोस बैंक अटैक से मिलते जुलते जटिल मामलों की जांच कर रहा है। पुणे पुलिस की अब तक की जांच से पता चला है कि इस मामले में नॉर्थ कोरिया की खुफिया एजेंसी रिकॉनेसेंस जनरल ब्यूरो के लिए काम करने वाली एक यूनिट का हाथ हो सकता है। इस यूनिट के तीन गुर्गों पर उसी साल यानी 2018 में ही भारत समेत कई देशों में Cyber Attack करने का शक है। इन तीनों का लंबा आपराधिक इतिहास है। इन पर 2017 WannaCry 210 global ransomware attack का आरोप है। 2016 में बांग्लादेश बैंक से करीब 8 करोड़ डॉलर की चोरी के पीछे भी इन्हीं का हाथ बताया जाता है। अमेरिकी एजेंसियों ने इनसे जुड़े एक शख्स पर शिकंजा भी कसा। उसका नाम है गालिब अलोमरी। अलोमरी के पास अमेरिका के साथ कनाडा की भी नागरिकता है। वो नॉर्थ कोरियाई साइबर क्रिमिनल्स के लिए मनी लॉन्ड्रिंग यानी काली कमाई को सफेद करने का काम करता था। अलोमरी ने मनी लॉन्ड्रिंग के एक मामले में अपना जुर्म भी कबूला था। अमेरिकी अदालत ने उसे करीब साढ़े ग्यारह साल की सजा सुनाई। अलोमरी ने क्रिप्टो करेंसी का इस्तेमाल करके भी पैसों का हेर फेर किया था। अमेरिकी अदालत के दस्तावेजों के अनुसार उसका शिकार बनने वाले भारत, पाकिस्तान और माल्टा में मुख्यालय वाले बैंक शामिल हैं। जाहिरी तौर पर झोल काफी बड़ा है। पुणे पुलिस ने इस मामले में 18 आरोपियों को गिरफ्तार भी किया, लेकिन वे सभी किराए के टट्टू थे। उन्होंने पैसा तो निकाला, लेकिन उन्हें यह नहीं पता था कि वे कितनी बड़ी साजिश का हिस्सा बन रहे हैं। उस दिन कई देशों में ऐसे हजारों किराए के लोगों का इस्तेमाल हुआ। उन सभी देशों की कानूनी एजेंसियों की मदद के बगैर पुणे पुलिस के लिए मामले को सुलझाना नामुमकिन है।
पुणे पुलिस, विदेश मंत्रालय और कॉस्मोस बैंक की साझा कोशिशों की तारीफ करनी होगी, जिसकी बदौलत पांच करोड़ बहत्तर लाख रुपए वापस मिल गए। दरअसल हांगकांग के अधिकारियों ने दस करोड़ रुपए फ्रीज कर दिए थे। वहां की अदालत ने यह रकम कॉस्मोस बैंक को लौटाने के लिए कहा। पांच करोड़ बहत्तर लाख रुपए इसी रकम की पहली किस्त थे। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह था कि शेख को क्लोन किए जाने वाले कार्ड्स का विवरण कैसे मिला। इसे समझने के लिए सबसे पहले यह देखना जरूरी है कि बैंक के इतने मजबूत सिक्योरिटी को कैसे हैक किया गया। The modus operandi. दोस्तों, ये समझने के लिए कि डकैती कैसे हुई, ये समझना महत्वपूर्ण है कि नॉर्मल सिनेरियो में सिस्टम कैसे काम करता है। आमतौर पर एटीएम कार्ड डालने पर शुरू में वीजा, मास्टर कार्ड या रुपे कार्ड जैसे पेमेंट सिस्टम प्रोवाइडर के माध्यम से बैंक के स्विच या सर्वर से जुड़ा होता है। इसके बाद ये बैंक के कस्टमर डेटाबेस सर्वर यानी कोर बैंकिंग सिस्टम यानी सीबीएस से जुड़ जाता है, जिसमें क्रीडेंशियल्स स्टोर्ड होते हैं। ये सीबीएस ही था जो बैलेंस मेंटेन रखने के लिए डेली विड्रॉल लिमिट और पर डे ट्रांजैक्शंस के नंबर जैसे ट्रांजैक्शन क्राइटेरिया को नियंत्रित करता था। यानी सीबीएस एक तरह के सेंट्रलाइज्ड नेटवर्क की तरह है, जो अपने कस्टमर्स को बैंक की किसी भी ब्रांच से अपने अकाउंट का एक्सेस प्रोवाइड कर बेसिक ट्रांजैक्शन करने में मदद करता है। इसके अलावा सीबीएस डेली बैंकिंग ट्रांजैक्शंस और दूसरे रिकॉर्ड्स को अपडेट करने में मदद करता है। एक बार जब ट्रांजैक्शन सीबीएस द्वारा अप्रूव्ड हो जाता है तो बैंक का स्विच एटीएम मशीन के साथ अप्रूवल शेयर करता है, तभी एटीएम यूजर को पैसा मिलता है। हैकर्स बैंक की पाइपलाइन के अंदरूनी हिस्सों में घुसपैठ करने में कामयाब रहे थे और सफलतापूर्वक बैंक के स्विच में मैलवेयर डाल दिया था। उसने जो किया उससे स्विच और सीबीएस के बीच संचार कट गया था। इसके साथ ही हैकर्स ने सीबीएस को पूरी तरह से दरकिनार करते हुए डेबिट कार्ड के एक स्पेसिफिक सेट से ट्रांजैक्शंस को मंजूरी देने के लिए स्विच या सर्वर लेवल पर ही एक एडमिनिस्ट्रेटर प्रोफाइल डाली। क्योंकि स्विच सर्वर से छेड़छाड़ की गई थी, विड्रॉल्स सीबीएस में दिखाई नहीं दे रहे थे, लेकिन कई अकाउंट्स रैंडम बैलेंसेस शो कर रहे थे, जिसके कारण एक कंज्यूमर ने बैंक को खबर की, जिसका जिक्र हमने वीडियो के शुरू में किया था। उन्होंने स्विफ्ट वर्कफ्लो में भी इसे दोहराया। एक बार जब उनके पास पहुंच हो गई तो उन्होंने स्विफ्ट ट्रांजैक्शन के लिए आवश्यक अप्रूवल्स के नेचर को बदल दिया। कंक्लूजन। तो दोस्तों, ये थी भारत के सबसे बड़े कॉस्मोस कोऑपरेटिव बैंक हाइस्ट की पूरी कहानी। आज हम डिजिटलीकरण की ओर भले ही बढ़ रहे हों, लेकिन इसी के साथ हमारे सामने खतरे भी पैदा हो रहे हैं। कॉस्मोस बैंक की इस डकैती से हमें सीखने की जरूरत है कि डिजिटलीकरण की राह पर चलने के लिए हमें अपने सिस्टम को और मजबूत करने की जरूरत है। ऑनलाइन जालसाजी बाकी अपराधों से काफी अलग होती है। इसमें जुर्म करने के लिए पासपोर्ट, वीजा की जरूरत नहीं पड़ती। अपराधी सात समंदर पार बैठकर भी वारदात को अंजाम दे सकता है। ऐसे में मुजरिम तक पहुंचने के लिए काफी मशक्कत करनी पड़ती है। कई बार तो वो हाथ भी नहीं आता।
अगर साइबर क्रिमिनल्स को आसानी से दबोचना है तो सभी देशों की कानूनी एजेंसियों को मिलकर काम करना होगा। ऐसा न होने की सूरत में हैकर्स का दबदबा बना रहेगा। यही वजह है कि पुणे पुलिस की ये जांच फ्रॉड इन्वेस्टिगेशन का मॉडल बन सकती है, जिसमें अपराधी को पकड़ने के लिए 32 देशों की कानूनी एजेंसियां मिलकर काम करने वाली हैं। StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।